haldi ka business kaise kare जानिए। दोस्तों, हल्दी का बिज़नेस कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला बिज़नेस है। हल्दी जो है वो हर घर की ज़रूरत है, हम सभी जानते हैं इस बात को। इसके बिना खाना अधूरा है, इसके बिना सभी मसाले अधूरे हैं। ये बिज़नेस 12 महीने चलने वाला बिज़नेस है और प्रॉफिटेबल बिज़नेस है। तो इस बिज़नेस को करने के लिए क्या करना होगा, किन बातों का ख्याल रखना होगा, सारा कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस बिज़नेस को करने के लिए सबसे पहले मार्केट में आपको जाना है, होलसेल और रिटेल इसके दोनों जो प्राइस हैं वो आपको पता करना है, किस तरह की क्वालिटी मिल रही है वो आपको पता करना है, आपके शहर में, आपके एरिया में, आपके गांव में, जहां भी आप रहते हैं। साथ ही आप जिस एरिया में, जिस शहर में, जिस गांव में आप रहते हैं वहां पे हल्दी की जो वैरायटी है, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, तो कौन सी वैरायटी की कितनी डिमांड है, हल्दी की किस तरह की डिमांड चल रही है, ये आपको पता करना है। ये सब कुछ आपको जानना है, उसके बाद ही आप जो है इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, हल्दी में जैसे मैंने कहा कि वैरायटी भी होती है, तो चार पांच वैरायटी आती है हल्दी में, जिसमें सबसे पहले नंबर पे है सुगुना, दूसरे नंबर पे है सुवर्णा, तीसरे नंबर पे है सुदर्शना, चौथे नंबर पे है प्रभा और पांचवें नंबर पे है प्रतिभा। ये चार पांच वैरायटी ऐसे हैं जो हल्दी में पाए जाते हैं, तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अब आपको ये भी बता देते हैं कि हल्दी जो है इंडिया में सबसे ज़्यादा मात्रा में कहाँ उत्पाद किया जाता है, कहाँ पे सबसे सस्ते रेट पे अच्छी क्वालिटी पाई जाती है, मिलती है इंडिया में। तो देखिए, बहुत सारे राज्य हैं जिसमें सबसे पहला जो है वो है तेलंगाना, फिर महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, उड़ीसा। ये जो राज्य हैं, इन राज्यों में हल्दी बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पाद किया जाता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में, क्योंकि उत्पाद होता है तो बहुत ही सस्ते रेट पे और अच्छी क्वालिटी जो है वो यहाँ पे मिलती है। और वैसे ज़रूरी नहीं है कि जो स्टार्ट कर रहा है उसे यहीं पर जाकर ख़रीदारी करनी है अपने बिज़नेस के लिए, वो अपने शहर में, अपने एरिया के लोकल जो मार्केट हैं होलसेल के, वहाँ से भी वो ख़रीदारी कर सकता है। लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आने वाले समय में जब आप बड़े लेवल पे पहुँचे तो आप इन जगहों से सस्ते रेट पे आप माल जो है वो मंगा सकें, इसलिए आपको बताया मैंने। अब देखिए, इस बिज़नेस को स्टार्ट करना है तो आपको जो है दो तरह के से आप कर सकते हैं। पहला तो ये कि मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा है रीसेलिंग। अब हल्दी के मामले में अगर देखें तो रीसेलिंग की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप जो है मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको रीसेलिंग करने की पहले फिर बाद में मैन्युफैक्चरिंग में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये है कि देखिए, मैन्युफैक्चरिंग आप कर रहे हैं तो आप प्योर माल जो है आप पीस कर हल्दी पाउडर बनाकर मार्केट में अगर बेच रहे हैं, अच्छी क्वालिटी आप दे रहे हैं, अच्छे रेट पे आप दे रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि ये आपका जो है पहले दिन से बिकना शुरू हो जाएगा।
तो इसके लिए पहले रीसेलिंग करके आपको मार्केट में जमना है या कस्टमर पकड़ना है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कुछ झंझट नहीं है। आप डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग इसकी शुरू कर सकते हैं। आपके प्रोडक्ट में दम है, आपके माल में दम है, क्वालिटी में दम है, रेट अच्छा है, तो आप ये जान लीजिए कि आप जो है इस बिज़नेस में आगे बहुत आगे जाने वाले हैं। पर आपको एक ध्यान देने वाली बात जो है वो आपको ये ध्यान देना है कि भाई, जैसे कि मैंने इससे पहले भी जो वीडियोस बनाए थे उसमें भी बताया था, जैसे कि लाल मिर्च में मिलावट होता है, उसी तरह से हल्दी में भी मिलावट होता है। तो आपको वो मिलावट नहीं करना है, आपको प्योर प्रोडक्ट बेचना है आगे, ताकि कस्टमर जो है वो कभी कंप्लेन ना कर पाए। अच्छी चीज़ आप कस्टमर को दीजिएगा तो आपका बिज़नेस अपने आप ही बढ़ता चला जाएगा। तो इसलिए मैन्युफैक्चरिंग डायरेक्ट इस पे आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए आपको हल्दी पीसने वाली मशीन की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो वो आपको ख़रीदना होगा। तो अब मशीन किस रेट पे आती है, कौन सा मशीन लेना चाहिए, इस पे आप बात कर लेते हैं, ये आपको बताते हैं। तो देखिए, अगर इसमें दो चीज़ है मैं आपको बताता हूँ। एक तो आप मशीन के साथ भी शुरू कर सकते हैं और दूसरा आप बिना मशीन से भी शुरू कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके पास बजट कम है तो आप बिना मशीन के स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि साबुत हल्दी यानी गोटा हल्दी जो है वो आप ख़रीदिए और फिर उसे, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हर शहर में, हर एरिया में पिसाई करने वाले जो हैं वो लोग अलग से एक अपना शॉप खोल के बैठते हैं, जहाँ पे आप जाके जीरा पिसवा सकते हैं, हल्दी पिसवा सकते हैं, मिर्च, लाल मिर्च जो है वो पिसवा सकते हैं, धनिया पिसवा सकते हैं, कुछ भी पिसवा सकते हैं। तो आप क्या करें कि ऐसे शॉप में जाइए जो लोग सिर्फ पिसाई का काम करते हैं, अपने मार्केट में जाइए, आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आप बस हल्दी को उनसे पिसवाइए, घर लेकर आइए, पैक कीजिए और आगे इसे आप सेल कर दीजिए। ये एक तरीका है जिसमें आपको मशीन का खर्चा आपको करना ही नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास बजट कम है। लेकिन अगर आपके पास बजट अच्छा है, आप मशीन की ख़रीदारी कर सकते हैं, तो फिर आपको कौन सी मशीन लेनी चाहिए? तो फिर heavy hammer pulveriser MS body machine आपको ख़रीदनी होगी, क्योंकि हल्दी जो है वो बहुत सख्त होता है, तो इसे पीसने के लिए इस तरह की हेवी मशीन आपको चाहिए होगी जिस पे हल्दी जो है पीसकर पाउडर बना बनाया जा सके। अब जैसा कि आप यहाँ फ़ोटो में देख रहे हैं, इस तरह का ये जो चक्की की तरह जो मशीन आप देख रहे हैं ना, इस तरह की मशीन आपको लेनी होगी। अब ये मशीन आप जब ख़रीदने जाते हैं तो इससे जुड़ी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको उनसे मांगनी होगी, जो आपको जानकारी हासिल करनी होगी, जैसे कि ये कितने पावर का है इसका मोटर, साथ ही ये एक घंटे में कितना किलो माल पीस सकता है, कितना इसका जो है कंजप्शन होगा इलेक्ट्रिसिटी का, सारा कुछ बहुत कुछ जो होता है वो आपको जानकारी हासिल करना होता है। उसके बाद आप मशीन की ख़रीदारी कर सकते हैं। वैसे आपको बता दें कि थ्री एच पी मोटर वाली जो मशीन होती है, जिसकी कीमत करीब अट्ठाईस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में पड़ती है, जिसकी कैपेसिटी की अगर बात करें तो बीस किलो पर आवर ये पिसाई का क्षमता इसका होता है। तो इसको आप इजीली ख़रीद सकते हैं और इस मशीन के साथ इस बिज़नेस को आप स्टार्ट कर सकते हैं। अपने एरिया में आप जाएं, आपको इजीली इसका शॉप मिल जाएगा, वहां से आप इसकी ख़रीदारी कर सकते हैं।
अब जैसा कि मैंने कहा था कि आपने भाई मशीन वशीन भी ले लिया बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए, आपने माल भी अपने लोकल एरिया से जो भी होलसेलर हैं इसके हल्दी के, अब उनसे माल आपने भी ख़रीद लिया और बिज़नेस की शुरुआत कर दी। लेकिन आपको जैसे मैंने कहा था कि जिन राज्यों में ये ज़्यादा मात्रा में उत्पाद इसका किया जाता है, उत्पादन होता है और जहाँ पे सस्ते रेट पे अच्छी क्वालिटी मिलती है, तो सिर्फ राज्यों के नाम बताने से नहीं होगा, मैं आपको उनके जो फेमस जो मंडियाँ हैं उसके बारे में भी बता देता हूँ। तो जैसे कि तेलंगाना है, वहाँ पे निज़ामाबाद जो है वहाँ पे हल्दी की बड़ी मंडी है। महाराष्ट्र में नीमच और सांगली जो है वो बड़ी मंडी है। दिल्ली की खारी बावली जो है वो बड़ी मंडी है। इन सब जगहों पे आपको बहुत ही ईज़िली मिल जाएगा, अवेलेबल है, जहाँ पे आपको कम रेट पे अच्छी क्वालिटी की हल्दी मिल जाएगी। अब अगर ये बात करते हैं कि आप जब बेचेंगे, पिसाई तो हो गई, पाउडर आपने बना लिया, तो कितने कितने का पैकेट आप बेच बनाएंगे और बेचेंगे। तो देखिए 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम, यहाँ तक कि 1 किलो, सभी तरह के पैकेट आप बना सकते हैं और मार्केट में इसे आप बेच सकते हैं। अगर होलसेल रेट की बात करें तो 150 से 160 और रिटेल में ये 200 से 210 तक में आपको जो है ये बिकता है। ये आप पता कर सकते हैं फ़िलहाल आपके वहाँ पे क्या रेट जा रहा है, होलसेल का हो या फिर रिटेल का हो। मैंने एक आपको अनुमान के तौर पर बताया है। तो इस तरह से आप भी वो जो पैकेट्स हैं वो पैकेट्स आप बनाइए और उस हिसाब से आप उसे आगे बेचिए। अब ये है कि आप जब इसे बेचेंगे तो आप इसे दो तरह से बेच सकते हैं। कैसे? देखिए, एक तो ये है कि अपने ब्रांड नेम से आप इसे बेच सकते हैं, या ब्रांड नेम से अगर बेचेंगे तो फिर आपको इसके लिए थोड़ा खर्चा और करना होगा। आपको आ, वो मतलब पैकेट वगैरह जो है वो अपने ब्रांड नेम से आपको छपवाने होंगे और उसके बाद उसमें आपको माल पैक करके आगे बेचना है। अगर आप बिना ब्रांड नेम के आप बेचना चाहते हैं तो बस सिंपल जो प्लेन जो पाउच आते हैं उनमें आप माल को पैक कीजिए और फिर आगे इसे आप बेच दीजिए बिना ब्रांड नेम के। तो ये दो तरीके से आप बेच सकते हैं। कस्टमर कैसे मिलते हैं? देखिए, एक तो आपको मैं ये बता दूं मार्केटिंग इसकी कैसे होती है। पहला तो ये कि आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ पे जितनी ज़्यादा आप कवर कर सके किराने की जो शॉप है, चाहे वो छोटे लेवल की हो बड़े लेवल की हो, इन सभी को आप कवर कीजिए, उन सबके पास जाइए, अपने प्रोडक्ट के बारे में बताइए। आप बताइए कि आप जो है प्योर माल पिसाई करके आप देते हैं, कोई मिलावट नहीं है आपके हल्दी में, तो वो आपसे ख़रीदारी करेंगे। साथ ही जो है जितने तरह के जो होटल, रेस्टोरेंट्स, ढाबा वगैरह होते हैं जहाँ खाना वाना बनता है तो हल्दी की ज़रूरत पड़ती ही है, आप उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, उनको भी अपने प्रोडक्ट के बारे में बता सकते हैं, दिखा सकते हैं और उनसे भी ऑर्डर आप ले सकते हैं। और साथ ही जहाँ पे आपका ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा है वहाँ के आसपास जो भी लोग हैं वो आपसे डायरेक्ट ख़रीदारी करने के लिए कस्टमर के तौर पर आपके पास आ सकते हैं, आप उनको भी डायरेक्ट माल बेच सकते हैं। तो इन सभी तरह से आप जो माल को बेचने की कोशिश कर सकते हैं, माल को बेच सकते हैं और ये आपका ईज़िली बिक जाएगा, क्योंकि आप प्रोडक्ट अच्छा देंगे, अच्छी क्वालिटी देंगे और अच्छे रेट पे देंगे तो आपका बिकना जो है वो तय है और पहले दिन से बिकेगा। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। अब बात अगर करें कि लाइसेंस में क्या लगता है, तो देखिए लाइसेंस में शुरुआत में कुछ भी आपको लाइसेंस नहीं चाहिए। आप इसे पहले आप शुरू कीजिए, बड़े लेवल तक लेकर जाइए, उसके बाद फिर आपको जब बड़े लेवल पे ये बिज़नेस पहुंच जाता है तब आपको जीएसटी नंबर चाहिए, ट्रेड लाइसेंस चाहिए, एफएसएसएआई का लाइसेंस चाहिए, ये सब वगैरह आपको चाहिए। इससे पहले आपको कुछ भी नहीं चाहिए। छोटे लेवल पे जब आप शुरू कर रहे हैं तब तो स्टार्टिंग इनिशियल पीरियड में तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए।